शब लेट अस्टाप टेट पे ते सब्सक्राइब कोण आमादे चानेले और बेल आइकने क्लिक कोटते भूल बेनना नमस्कार मेरे पहरे देश्वासियो मैं आज एक बार फिल कोरोना वैस्विक महामारी पर बात करने के लिए आपके बीच आया 22 मार्च को जनता करिफ्यू का जो संकल्प हमने लिया था एक राष्ठ के नाते उसकी सिध्धी के लिए हर भारत वासी ने पूरी संवेदन सिल्टा के साथ पूरी जिम्मेदारी के साथ अपना योगदान दिया बच्चे, बुजूर, छोटे, बड़े, गरी, मद्यम हर वर्क के लोग हर कोई परिच्चा की इस घड़ी में साथ हाई जनता करिफ्यू को हर भारत वासी ने सफल बनाया एक दिन के जनता करिफ्यू से भारत ने दिखा दिया कि जब देश पर संकट आता है जब मानवता पर संकट आता है तो किस प्रकारत है हम सभी भारतिया मिल करके एक जुड़ होकर उसका मुकाबला करते हैं आप सभी जनता करिफ्यू के लिए उसकी सभलता के लिए प्रसुंसा के पात रहे साथियों आप कोरोना वैस्विक महामारी उस पर पूरी दुनिया की स्थिती को समाचारों के माध्यम से सुन भी रहे हैं और देख भी रहे आप ये भी देख रहे हैं कि दुनिया के समर्थ से समर्थ देशों को भी कैसे इस महामारी ने बिलकुल बेबस कर दिया है ऐसा नहीं है कि ये देश प्रयास नहीं कर रहे है या उनके पास संसाधनों की कमी है लेकिन कोरोना वाइरस इतनी तेजी से फैल रहा है कि तमाम तैयारियां और प्रयासों के बावजुद इन देशों में चनवती बढ़ती ही जा रही है इन सभी तेशों के दो महिनों के अध्यान से जो निश्कर से निकल रहा है और एक्सपर्स भी यही कह रहे हैं इस वैश्वीक महमारी कोरोना से प्रभावी मुकाबले के लिए एक मात्र विकल्प है सोशल डिस्टन्सिंग सोशल डिस्टन्सिंग यानि एक दूसरे से दूर रहना अपने घरों में ही बंद रहना कोरोना से बचने का इसके अलावा कोई तरीका नहीं है कोई रास्ता नहीं है कोरोना को भैलने से रोकना है तो उसके संक्रमन की जो साइकिल है उस साइकिल को तोड़ना ही होगा कुछ लोग इस गलत फ्हाहमी में है कि सोशल डिस्टन्सिंग केवल मरीज के लिए बिमार लोगों के लिए आवशक है ये सोचना सही नहीं सोशल डिस्टन्सिंग हर नागरिक के लिए हर परिवार के लिए परिवार के हर सदस्ट के लिए है प्रधान मंत्री के लिए भी है कुछ लोगों के लापरवाही कुछ लोगों की गलत सोच आपको आपके बच्चों को आपके माता-पिता को आपके परिवार को आपके दोस्तों को और आगे चल करके पुरे देश को बहुत बड़ी मुश्टिल में जोंग देंगी अगर ऐसी लापरवाही जारी रही तो भारत को इसकी बहुत बड़ी कीमत चुकानी पड़ सकते और ये कीमत कितनी चुकानी पड़ेगी इसका अंदाजा लगाना भी मुश्किल है साथियों पिछले दो दिनों से देश के अनेक भागों में लॉकडाउन कर दिया गया है राज्य सरकार के इन प्रयासों को बहुत गंबीरता से लेना चाहिए हेल्थ सेक्टर के एक्सपर्स और अन्य देशों के अनुभवों को ध्यान में रखते हुए देश आज एक महत्मपून लिने करने जा रहा है आज राद आज राद बारा बजे से पूरे देश में ज्यान से सुनिए पूरे देश में आज राद बारा बजे से संपून देश में संपून लोकडाउन होने जा रहा है हिंदुस्तान को बचाने के लिए हिंदुस्तान के हर नागरिक को बचाने के लिए आपको बचाने के लिए आपके परिवार को बचाने के लिए आज राद बारा बजे से गरों से बाहार निकलने पर पूरी तरह पाबंदी लगाई जा रही है देश के हर राज्य को, हर केंद्र सासिक प्रदेश को, हर जिले, हर गाव, हर कस्पे, हर गली, मौले को अब लॉकडाउन किया जा रहा है ये एक तरह से कर्फ्यू ही है, जन्ता कर्फ्यू से भी कुछ कदम आगे की बात, जन्ता कर्फ्यू से जरा जाजा सक्त कोरोना महामरी के खिलाब, मिरनायक लड़ाई के लिए, ये कदम अब बहुत आवश्चक है निश्चित तोर पर, इन लॉकडाउन की एक आर्थिक कीमत, देश को उठानी पड़ेगी लेकिन एक एक भारतिय के जीवन को बचाना, आपके जीवन को बचाना, आपके परिवार को बचाना इस समय मेरी भारत सरकार की, देश की हर राचे सरकार की, हर स्थानिय निकाई की सबसे बड़ी प्राफिकता है और इसलिए मेरी आपसे प्रार्थना है और मैं हाद जोड़के प्रार्थना करता हूँ कि आप इस समय देश में जहां भी हैं वही रहे अभी के हालात को देखते हुए देश में ये लोकडाउन 21 दिन का होगा तीन सब्ता का होगा और जब मैंने पिछली बार आपसे बात की थी तब मैंने आपसे कहा था कि मैं आपसे कुछ सब्ता मांगने के लिए आया आने वाले 21 दिन हर नागरिक के लिए, हर परिवार के लिए बहुत ही महत्वपूर हेल्थ एक्सपर्स की माने तो कोरोना वाइरस की संक्रमन साइकिल तोड़ने के लिए कम से कम 21 दिन का समय बहुत एहन है अगर ये 21 दिन नहीं समले तो देश और आपका परिवार 21 साल पीछे चला जाए अगर ये 21 दिन नहीं समले तो कई परिवार हमेशा हमेशा के लिए तबाह हो जाए और मैं ये बात एक प्रधान मंत्री के तौर पर नहीं आपके परिवार के सदस्य के नाते कह रहा हूं इसलिए बाहर निकलना क्या होता है ये इन 21 दिनों के लिए भूल जाए गर में रहे गर में रहे और एक ही काम करें कि अपने घर में ही रहें साथियों आज के फैसले ने देश व्यापी लॉकडाउन ने आपके घर के दरवाजे पर एक लक्षमन रेखा खीच दी आपको ये याद रखना है कि घर से बाहर पढ़ने वाला आपका सिर्फ एक कदम आपका सिर्फ एक कदम कोरोना जैसी गंभीर महामारी को आपके घर में ले आ सकता है आपको ये याद रखना है कि कई बार कोरोना से संकरमित व्यक्ति शुरुवात में बिलकुल स्वस्थ लगता है वो संकरमित है इसका पता ही नहीं चलता और इसलिए एहतियात बरतिये अपने घरों में रहिए वैसे जो लोग घर में हैं वो सोचल मीडिया पर नए नए तरीकों से बहुत इनोवेटिव तरीके से इस बात को बता रहे हैं एक बैनर जो मुझे भी पसंद आया मैं आपको भी ये बहुत कम शब्दों में संदेश दिखाना चाहता है कोरोना यानी कोई रोड पर ना निकलने कोरोना यानी कोई रोड पर ना निकले साथियों एक्सपर्ट का ये भी कहना है कि आज अगर किसी व्यक्ति में कोरोना वाइरस पहुंता है तो उसके सरीर में इसके लक्षन दिखने में कई कई दिन लग जाते है इस दोरान वो जाने अंजाने हर उस व्यक्ति को संकर्मित कर देता है जो उसके संपर्क में आता है World Health Organization की रिपोर्ट बताती है कि इस महामारी से संकर्मित एक व्यक्ति सुनिए एक व्यक्ति सिर्व हपते दस दिन में सेंकडों लोगों तक इस बिमारी को पहुचा सकता है यानि ये आँख की तरह तेजी से फैलता है वर्ल्ड हेल्थ और्गनाइजेशन का ही एक लाख तक पहुचने में सरसट दिन उसके बाद सिर्फ ग्याना दिन में सिर्फ ग्याना दिन में ही एक लाख नए लोग संकर्मित हो गए यानि दो लाख हो गए सोचिए पहले एक लाख लोग संकर्मित होने में सरसट दिन लगे और फिर इसे 2,00,00 लोगों तक पहुँचने में सिर्फ 11 दिन लगे यह और भी बयावा है कि 2,00,00 संक्रमित लोगों से 3,00,00 लोगों तक यह बिमारी पहुँचने में सिर्फ 4 दिन लगे आप अंदाजा लगा सकते हैं कि कोरोना वाइरस कितनी तेजी से फैलता है और जब ये फैलना शुरू करता है तो इसे रोकना बहुत मुश्किल होता है साथ्यों यही वज़े हैं कि चीन, अमेरिका, फ्रांस, जर्मनी, स्पेन, इटली, इरान जैसे अनेक देशों में जब कोरोना वाइरस ने फैलना शुरू किया तो हालात बेकाबू हो गए और ये भी याद रखिये, इटली हो या अमेरिका, इन देशों की स्वास्त सेवा, उनके हस्पिटल, उनके यहाँ आदूनिक संसाधन, पूरी दुनिया में बहत्रीन है, उनकी व्यवस्ताएं बहत्रीन मानी जाती है बावजुद इसके ये देश कोरोना का प्रभाव कम नहीं कर पाए सवाल ये किस स्थिति में उमीद की किरान कहा है? उपाय क्या है? विकल्प क्या है? साथियों कोरोना से निपटने के लिए उमीद की किरान उन देशों से मिले अनुभव है जो कोरोना को कुछ हद तक नियंत्रित कर पाए हपतों तक इन देशों के नागरी गरों से बार नहीं निकले इन देशों के नागरी को ने सत प्रतिशत हंड्रेट परसंट सरकारी निर्देशों का पानन किया और इसलिए ये कुछ देश अब इस महामारी से बहार आने की और बढ़ रहे हमें भी ये मान कर चलना चाहिए कि हमारे सामने सिर्फ और सिर्फ यही एक मार्ग है एशह पंथा हमें गर से बाहार नहीं निकलना है चाहे जो हो जाएं गर में ही रहना है सोच्यल डिस्टंसिंग प्रदान मर्द्री से लेकर के गाउं के छोटे से नागरिक तब सब के लिए कौरोना से तभी बचा जा सकता है जब घर की लक्ष्मन रेखा न लांगी जाएं हमें इस महामारी के वाइरस का संक्रमन रोकना है इसके फैलने की चेन को तोड़ना है साथियों भारत आज उस स्टेज पर है जहां हमारे आज के एक्षन तै करेंगे कि इस बड़ी आपदा के प्रभाव को हम कितना कम कर सकते ये समय हमारे संकल्प को बार बार मजबूत करने का है ये समय कदम कदम पर संयम बरत दे का है आपको याद रखना है जान है तो जहान है साथियों ये धैरिय और अनुशाषन की घड़ी है जब तक देश में लॉकडाउन की स्थिती है हमें अपना संकल्प निभाना है अपना बचन निभाना है मेरी आप से हाथ जोड़ करके प्रार्तना है कि घरों में रहते हुए आप उन लोगों के बारे में सोचिए उनके लिए मंगल काम ना करिये जो अपना कर्तब्य निभाने के लिए खुद को खत्रे में डाल कर काम करने उन डॉक्टर्स उन नर्सेस पैरामेडिकल स्टाफ पैतोलोजिस उनके बारे में सोचिए जो इस महामारी से एक एक जीवन को बचाने के लिए दिन रात अस्पताल में काम कर रहा है अस्पताल प्रसासन के लोग एम्बिलन्स चलाने वाले ड्राइवर बॉर्ड बॉइश उन सभाई कर्मलचारियों के बारे में सोचिए जो इन कठीन परिस्थितियों में दूसरों की सेवा कर रहा है आप उन लोगों के लिए प्रार्षना करिए जो आपकी सुसाइटी आपके महलों आपकी सडकों सारवजनिक स्थानों को सैनिटाइज करने के काम में जुटे हैं जिसमें और जिसके कारण इस वाइरस का नामों निशान न रहे हैं आपको सही जानकारी देने के लिए 24 गंटे काम कर रहे मेडिया के लोगों के बारे में भी सोचिए जो संक्रमन का खत्रा उठाकर सडकों पर अस्पतालों में है आप अपने आसपास के पुलीस कर्मियों के बारे में सोचिए जो अपने घर परिवार की चिंता किये बिना आपको बचाने करिए आपके परिवार को बचाने करिए दिन रात ड्यूटी कर रहे है और कई बार कुछ लोगों के गुस्ता खेके भी शिकार हो जाते हैं गुस्ता भी जेल रहे हैं साथियों कौरोना बैश्विक महामारी से बनी स्थित्यों के बीच केंद्र और देश भर की राजसरकारें तेजी से काम कर रही हैं रोज मरा की जिन्दगी में लोगों को असुविदा ना हो इसके लिए निरंतर कोशिश कर रही हैं सभी आवशक बस्तों के सप्लाइब बनी रहें इसके लिए सभी उपाय किये गए हैं और आगे भी किये जाएंगे निश्चित तोर पर संकट की ये घड़ी गरीबों के लिए भी बहुत मुश्किल वक्त लेकर आई है केंदर सरकार, राज सरकारों के साथ समाथ के अन्य संगठन, सिविल सुसाइटी के लोग गरीबों को मुसिबत कम हो इसके लिए निरंतर जुटे हुए गरीबों की मदद के लिए अनेकों लोग साथ आ रहा है साथ के ओ जीवन जीने के लिए जो जरूरी है उसके लिए सारे प्रयासों के साथ ही जीवन बचाने के लिए जीवन बचाने के लिए जो जरूरी है उसे सर्वोच्च प्रात्फिक्ता देनी ही पड़ेगी इस वैश्विक महामारी से मुकामला करने के लिए देश की स्वास्त व सुविधाओं को तैयार करने का काम केंद्र सरकार लगातार कर रही है वीश्व स्वास्तों संग्राथान भारत के बड़े चिकित्साव और अनुसंदान संस्तानों तथा स्वास्तों विश्यसग्यों की सलाः और सुझाव पर कार्य करते हुए सरकार ने निरंतर फैंसले भी लिए अब कोरोना के मरीजों के इलाज के लिए देश के हेल्थ इंफास्रक्टर को और मजबूत बनाने के लिए केंद्र सरकार ने आज पंदरा हजार करोड रूपिय का प्रावधान किया है इससे कोरोना से जूड़ी टेस्टिंग फसलिटीज पर्सनल प्रोटेक्टिव एक्विप्मेंट्स आइसोलेशन बेट्स आइसी यू बेट्स वेंटिलेटर्स और अन्य जरूरी साधनों के संध्या तेजी से बढ़ाई जाएगी साथ ही मेडिकल और पेरामेडिकल मेन पावर के ट्रेनिंग का काम भी किया जाएगा मैंने राज्य सरकारों से अनुरोद किया है कि इस समय सभी राज्यों की पहली प्रात्मिक्ता सिर्फ और सिर्फ स्वास्त सेवाए ही होनी चाहिए हेल्थ केर ही प्रात्मिक्ता होनी चाहिए मुझे संतोस है कि देश का प्राइवेट सेक्टर भी पूरी तरह से कंदे से कंधा मिलाकर संकट और संकरमन की इस गड़ी में देश वास्यों के साब खड़ा है प्राइवेट लेब्स प्राइवेट अस्पताल सभी इस चुनौती पूर्ण दौर में सरकार के साथ काम करने के लिए आगे आ रहे हैं लेकिन साथियों ये भी ध्यान रखिए कि ऐसे समय में जाने अंजाने कई बार अफ़ाएं भी बहुत जोर पकरते हैं और अफ़ाएं के ट्राविल करने की ताकत भी बहुत होती है मेरा आप से आग्रह है कि किसी भी तरह की अफ़ा और अद्र विश्वास से बचे आपके द्वारा केंद्र सरकार राज सरकार और मेडिकल फेटेनिटी द्वारा दिये गए निरदेश और सुझाओं का पालन करना बहुत जरूरी है मेरी आप से प्रार्थना है किस बिमारी के लक्षणों के दवरां बीना डॉक्टरों की सलाह के कोई भी दमा न ले किसी भी तरह का खिलवार आपके जीवन को और खत्रे में डाल सकता है साथियों मुझे विश्वास है हर भारतिय संकट की इस गड़ी में सरकार के स्थानिय प्रसासन के निरदोंशों का पालन करेगा 21 दिन का लॉक्डाउन लंबा समय है लेकिन आपके जीवन की रक्षा के लिए आपके परिवार की रक्षा के लिए उतना ही महत्वपुन है हमारे पास यही एक महत्वपुन रास्ता है मुझे विश्वास है हर हिंदुस्तानी इस संकट का न सिर्फ सफलता से मुकाबला करेगा बलकि इस मुश्किल घड़ी से विजय होकर निकलेगा आप अपना ध्यान रखिए अपनों का ध्यान रखिए और आत्म विश्वास के साथ कानून नियमों का पालन करते हुए पूरी तया संयम बरते हुए विजय का संकल्प करके हम सब इन बंधनों को स्विकार करेगा आप सब का बहुत बहुत धन्यवाद आप स्री घ्यान प्यान व्यान प्यान करेगा विए लुप